Innovation एक broad term है जो business, medicines, transport और education सब शेत्र में use होता है किसी का एक creative thought से किया अद्वुत अविशकार सब के लिए फाइदिमन्द होता है एक simple pen की बात करें या फिर modern fast technologies की सब में time to time अलग-अलग innovations होते रहे है Innovation और invention दुनों अलग है invention पहले किसी चीज का किया जाता है और फिर उस same चीज को अलग-अलग तरीके से develop करते हैं उसे innovation कहा जाता है चल ये एक simple example लेते हैं पहले computer invent हुआ तब उसका body structure बड़ा होता था लेकिन अब new innovations के साथ flat screen computers आते हैं उसी तरह mobile phone भी button phones पहले मिलते थे फिर phones की technology touchscreen phone में develop हुई उसी तरह आज मैं आपको कुछ ऐसी चीज़े दिखाऊंगे इस वीडियो में जिनका innovation नेचर से प्रेरना लेके किया है और कुछ चीज़े हम daily use भी करते हैं किसी ने शायद सोचा नहीं होगा कि हम जो use कर रहे हैं वो चीज ऐसे बनाई गई है चलिया आज इस वीडियो में आपको बताती हूँ ऐसी ही कुछ चीज़े कि जो नेचर से प्रेरना लेके बनाई गई है लेकिन अब शुरू करने से पहले हमारे चैनल से latest update पाने के लिए अमारी चैनल आज काई गुरू को सब्सक्राइब करना ना भूले यर 1941 में जोर्ज दर मेस्ट्रिल और उनका डॉग जब घूम रहे है तब बॉर्डोग प्लांट की सीट्स उनके कपड़े पे और डॉग के फर पे चिपक गए जिससे zip का use ना करना पड़े स्टार्टिंग में इनके inventions पे काफी problems आई लेकिन उन्होंने उस पे काम करा और improvement करना चालो रखा यर 1955 में वेल्कुर डिजैन सक्सेस्फुल होने के बाद उसे patent किया गया इसी तरह एक प्लांट से वेल्कुरो का अविशकर हुआ और आज हम सब इसका use काफी चीजों में करते है Research ने plant में distribution network कैसे work करता है इस बात पर काफी research किया है ताकि cargo products एक जगा से दूसरी जगा भेजते वक्त आसानी से जा सकते है अब इसमें plants को study करने का मतलब ये था कि जिस तरह से leaves का एक vein damage होने से ट्री को कोई नुकसान नहीं होता उसी तरह researchers ने distribution network model बनाया गया है जिस से एक channel damage होने पे भी products transport होने में कोई problem नहीं आएगी और इस तरह से leaf के vein से distribution network का model बनाया गया है जैपन इस bullet train स्पीड में बहुत फास्ट होती है और जब train tunnel से पास होती है तब इसका बहुत loud noise होता है railway station के पास रहने वाले लोगों को train का आवास काफी परेशान करता है इसलिए engineers ने सोचा कुछ ऐसा करते हैं जिससे train का आवास थोड़ा कम हो जाए तब engineers ने देखा कि kingfisher bird का build shape ऐसा है जिससे हवा और पानी दोनों बहार जाता है इसलिए engineer की team ने bullet train का shape kingfisher build की तरह बनाने का सोचा और ये innovation successful रहा जिससे सिर्फ आवाज ही नहीं कम हुआ तो train जितना energy यूज करती थी पहले वो भी 15% से कम हो गे और speed भी 10% increase हुई इस तरह एक bird की build के shape से train का loud noise कम करने में मदद मिली आपने rainwater harvesting सुना होगा बारिश का पानी future में काम आए इसलिए store किया जाता है उसी तरह ये fog harvesting है जिस जगह पे कम बारिश होती है उस जगह पे fog harvesting से लोग अपने इस्तिमाल के लिए पानी सेव करते है अब यह fog harvesting शुरू कैसे हुआ नभी बीटल नाम का insect है जिसकी body पर पानी खिरने से पानी absorb नहीं होता है बलकि पानी उस bee के मूँ जाता है बिना एक बूंत नीचे गिरे क्योंकि इस bee की body अत्यादिक hydrophobic wax से cover है जिस वज़ा से पानी absorb नहीं होता है श्रीरंग चत्रे नाम के इंसान ने नभी बीटल का काफी ध्यान से निरिक्षन किया और इस नभी बीटल को देखके श्रीरंग चत्रे ने hydrophobic material वाला टार का जाल बनाया जिससे पानी उस टार के जाल पे attract होगा और फिर बिना absorb हुए एक बर्तन में गिरेगा ये method सुनने में practical नहीं लगता होगा लेकिन बहुत सी जगा पे इस method को इस्तमाल करते हैं इस तरह से कुछ अलग innovations इंसान ने खुद्रत की चीज़ों से प्रेड़ना लेके की है कुद्रत की चीज़े naturally ऐसी बनाई गई है कि कभी कबर इंसान उस पे इतना ध्यान नहीं देता है अब आपके इस वीडियो पे क्या views है वो हमें कमेंच में सरूर बताइए और अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया होगा तिसे लाइक, शेर और सब्सक्राइब सरूर करें और अगले वीडियो तक के लिए अलविदा दोस्तो धन्यवाद